अलो दोस्तों, वेलकम टो माई चैनल विद स्मिता दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुती टेस्टी और बहुती हेल्दी किन्वा बरितो बॉल चलिए अब हम इसके इंग्रीडियन्स नोट डाउन करते हैं वन फोथ कप औरेंज कैपसिकंप, वन फोथ कप यलो कैपसिकंप, वन फोथ कप रेड़ कैपसिकंप, गारणिश के लिए धनिया, पांच लसन की कलिया, एक प्यास, हाफ कप बॉइल कॉन, एक कप बॉइल राज्मा 1 테westle ठाम, 1 테 örञ चिली फ्लेक्स, 1 테 Rafale केचाप, 1 테 حंक चिली लिया है पहले हम केञ्वा को कुक करेंगे बर्तन में 3 कप पानी चाहिए मैंने इस बॉयल आते ही बॉयल हमस में केञ्वा डालेंगे मैंने इस पानी में 1 टी स्पून सॉल्ट भी डाला है कीनुआ को हम मीडियम फ्लिम में ही पकाएंगे जब तक इसका पानी 90% सूप न जाए देखिए अभी पानी सूप गया है अभी गैस को मैंने ओफ किया है और ढखके इसको रखेंगे 15 मिनिट तक 15 मिनिट के बाद देखिए हमारा कीनुआ अच्छे से पाग गया है चलिए अभी कुकिंग शुरू करते है गैस के ओपर तवारक का है मैंने मीडियम फ्लेम में और ओल डाला है ओल गरम होते ही अब हम इसमें डालेंगे लेसन लेसन को ज्यादा कुक नहीं करना है हमें अब इसमें डालेंगे प्यास प्यास को भी हम एक मिनिट तक बुनेंगे देखिए प्यास बुन गया है अब हम इसमें डालेंगे हमारे सारी सब्सिया इन सब्सियों को भी हमें जादा बुनना नहीं है हमें सबजियां क्रंची ही चाहिए इसलिए मैंने सबजियों को सिर्फ एक मिनिट तक थोड़ा सा बुना है और अब हम इसमें डालेंगे हमारा बॉयल किया हुआ कीनुवा कीनुवा को मिक्स करने के बाद हम डालेंगे इसमें औरेगैनो रेट चिली फ्लेक्स और थाइन फिर इसमें डालेंगे केचप और साल्ट इन सब चीजों को मिक्स करने के बाद हम एक मिनिट तक कुक करेंगे और आखिर में डालेंगे धनिया मैंने यहाँ एक सॉस बना है इसमें मैंने दो स्पून मियोनिस डाला है और दो स्पून श्रीराचा हाट सास डाला है परितो बाउल के लिए हमें चाहिए टॉमेटो कुकुम्बा सालसा और गौकुमॉली आप इसके रेसिपी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो अब हम प्लेटिंग शुरू करते हैं एक बाउल में मैंने लेट्यूस लिया है इसके उपर हम डालेंगे हमारा बनाया हुआ केनुआ थोड़ा डालेंगे टॉमेटो कुकुम्बा सालसा ग्वाकमोली थोड़ा सावर क्रीम और इसके उपर हम डालेंगे श्रीराचा मियो सॉस जो हमने बनाया था हमारा हेल्दी केनुआ बरितो बाउल सर्व करने के लिए तयार है